Hello friends, welcome to my channel. आज हम प्रोज के सेकंड लेसन का अध्ययन करेंगे, Letter To God, जो क्लास टेंथ का है तथा जो जी एल फ्लूंस द्वारा लिखा गया है। यह एक Lencho की कहानी है जो एक मेहनत करने वाले किसान था जो अपने खेतों में एक जानवरों की तरह काम करता था तथा उसकी फसल को वर्षा की आवश्यकता थी तथा वर्षा तो होती है पर वर्षा के साथ साथ ओले पड़ने लगते हैं तथा उसकी संपूर्ण फसल नष्ट हो जाती है तथा उसका भगवान भगवान में अटूट विश्वास था तथा वह भगवान को एक पत्र लिखता है। और आगे देखें दोस्तों, इस कहानी में क्या होता है। हम शुरू से इसके टेक्स्ट का अध्ययन करेंगे। The house, the only one in the entire valley, sat on the crest of a low hill. Low में होता है निचली पहाड़ी, एंटायर वैली में होता है संपूर्ण घाटी। जो कह रहा है संपूर्ण घाटी में निचली पहाड़ी पर केवल एक घर स्थित था। From this height one could see the river and the field of ripe corn, corn dotted with the flowers. जो है इस ऊंचाई से, इस ऊंचाई से नदी और उसकी पकी हुई अनाज की फसल जो फूलों से लदी हुई थी वहाँ से दिख सकती थी, यानी दिखती थी। दैट जो ऑलवेज प्रोमिस, जो हमेशा वायदा करती थी, ए गुड हार्वेस्ट, एक अच्छी फसल का, जो एक हमेशा एक अच्छी फसल का वायदा करती थी। The only thing the earth needed a downpour means होता है मूसलाधार वर्षा, और लीस्ट ए शॉवर मीन्स होता है हल्की बारिश। केवल धरती को एक ही चीज़ की ज़रूरत थी, एक कहें कि मूसलाधार बारिश की या हल्की बारिश की। Throughout the morning Lencho, पूरी सुबह Lencho who knew his fields intimately means होता है अच्छी प्रकार से, जो अपने खेतों को अच्छी प्रकार से जानता था, अपने खेतों के बारे में अच्छी प्रकार से जानता था। हैड डन नथिंग एल्स, उसने कुछ नहीं किया, but seen the sky towards the north east, वह उत्तर पूर्व की तरफ आकाश को देखता रहा। Now we are really going to get some water women, कह रहा अब हम, अब हम कुछ पानी प्राप्त करने जा रहे हैं। The women who was preparing supper reply, जो रात का खाना बना रही थी, तैयार कर रही, सफर में होता रात का भोजन। रिप्लाई उत्तर दिया, यस गॉड विलिंग, हाँ भगवान ने चाहा तो। The older boy were working in the field, बड़े लड़के खेतों में काम कर रहे थे। While the smaller one were playing near the house, और छोटे लड़के घर के पास खेल रहे थे। Until the women called to them, जब तक उनको वह औरत न बुला ले तब तक वह कहाँ पे काम कर रहे थे। बड़े लड़के तो खेतों में काम कर रहे थे, जबकि छोटे लड़के घर के पास काम खेल रहे थे।
कम फॉर डिनर, वो उसको कम फॉर डिनर, भोजन के लिए आ जाओ, वो औरत उनको बुलाती है। It was during the meal, यह भोजन का समय, भोजन के समय के दौरान, यानी भोजन का समय था। That just as Lencho had predict, जैसे कि लेंचो ने भविष्यवाणी की थी, प्रेडिक्ट में होता है भविष्यवाणी करना। Big drop of rain began to fall, वर्षा की बड़ी बूंदें गिरने लगी। In the north east huge mountains of cloud could be seen approaching, means होता है आते हुए। और उत्तर पूर्व से विशाल पहाड़ों के बादल आते हुए देखे जा सकते थे। The air was fresh and sweet, हवा ताजी और क्या थे मधुर थी या स्वीट मीठी थी। The man went out no went out for no other reason than to have the pleasure of feeling the rain on his body. वह व्यक्ति वह व्यक्ति अपने शरीर पर अपने शरीर पर वर्षा का वर्षा का आनंद लेने के लिए, टू have pleasure मतलब आनंद लेना, आनंद लेने के लिए बिना किसी देरी के बाहर आया। एंड और when he returned he exclaimed, जब वह वापस लौटा, ही एक्सक्लेम तो उसने कहा, उसने क्या क्या प्रसन्नता से, these are these aren't raindrop falling from the sky, ये आकाश से केवल वर्षा की बूंदें नहीं गिर रही हैं, they are new coin, ये न्यू न्यू सिक्के हैं, कॉइन्स में क्या था सिक्के। The big drops are ten cent pieces and the little ones are five, जो बड़ी वर्षा की बूंदें हैं वो टेन सेंट की हैं, छोटी जो वर्षा की बूंदें हैं वो फाइव सेंट की हैं। एक डॉलर के सौवें भाग को हम क्या बोलते हैं, एक cent. With a satisfied expression he regarded the field of the ripe corn with its flower draped in a curtain. Satisfy में संतुष्टि, एक्सप्रेशन में तो भाव, एक संतुष्टि के भाव के साथ। He regarded the field of ripe corn with the with its flower, उसने रिगार्ड में देखा अपनी अनाज की पकी हुई फसल को जो फूलों से लदी हुई थी, जो फूलों से लदी हुई थी, उसको वर्षा की चादर ने क्या कर रखा था, ढक रखा था। कर्टेन में तो चादर, ड्रैप मीन्स होता है ढकना या लपेटना। बट लेकिन suddenly a strong wind began to blow, लेकिन अचानक तेज हवा चलने लगी। And along with the rain very large hail stone began to fall, और वर्षा के साथ साथ बड़े बड़े ओले भी गिरने लगे। These truly did resemble new silver coins, resemble में तो समान दिखाई देना, ये वास्तव में नए चांदी के सिक्के को समान दिखाई देते हैं। The boy exposing themselves to rain to the rain.
ran out to collect the frozen pearls में जमे हुए मोती। लड़के स्वयं वर्षा में बाहर आए और वह उन जमे हुए जमे हुए सफ़ेद मोती को इकट्ठा करने के लिए दौड़े। It is really getting bad now अब यह वास्तव में बुरा हो रहा है। एक्सक्लेम्ड the man उस व्यक्ति ने, उस व्यक्ति ने कहा, वास्तव में यह बुरा हो रहा है। I hope it passes quickly मैं आशा करता हूँ यह तेज़ी से गुजर जाएगा। It did not pass quickly पर वह तेज़ी से नहीं गुजरा। For an hour the hail rained on the house और लगभग एक घंटे तक, एक घंटे तक ओलावृष्टि हुई। कहाँ कहाँ पे? ऑन the house घर पर, द गार्डन बगीचे में, the hill side पहाड़ी की तरफ़, the cornfield अनाज की फ़सल, अनाज के खेतों में, ऑन the whole पूरी घाटी में, यानी लगभग पूरी घाटी में, अनाज के खेतों में, पहाड़ी की तरफ़, बगीचे में, घर पर ओलावृष्टि हुई। कितने देर तक? एक घंटे। The field was white as if covered with salt means होता है नमक। खेत सफ़ेद हो गया था जैसे कि उस पर किसी ने नमक ढक दिया हो। Not a leaf remained on the tree पेड़ पर एक भी पत्ती शेष नहीं बची थी। रिमेन में शेष बचना। The corn was totally destroyed अनाज की फ़सल संपूर्ण रूप से नष्ट हो गई थी। The flower was gone was gone from the plants और फूल पेड़ों से या पौधों से गिर गए थे। Lencho soul was filled with sadness Lencho की आत्मा दुख से भर गई। When the storm had passed जब तूफ़ान गुजर गया he stood means होता खड़ा होना। In the middle of the field and the said son तो वह अपने खेतों के बीच में खड़ा हुआ और उसने अपने बेटों से कहा, A plague of locusts would have left more than this एक टिड्डी का दल भी से भी इतना नुकसान नहीं होता जितना इसने कर दिया। यानी टिड्डे का दल भी कुछ ना कुछ छोड़ देता, पर ओलावृष्टि ने तो हमारी संपूर्ण फ़सल को नष्ट कर दिया है। The hail has left nothing ओलावृष्टि ने कुछ नहीं छोड़ा है। This year will we will have no corn इस साल हमारे पास कोई फ़सल नहीं होगी, कोई अनाज नहीं होगा। That night was a sorrowful one यह रात बहुत दुख भरी रात थी। ऑल our work हमारा सारा कार्य फॉर नथिंग जिसका कोई परिणाम नहीं निकला, यानी हमारा सारा कार्य बेकार गया है। There's no one who can help और कोई नहीं है जो हमारी सहायता कर सकता है या कर सके। We'll ऑल गो हंग्री this, इस साल हमें भूखा रहना पड़ेगा। बट लेकिन in the hearts of all, लेकिन सभी के दिलों में हु लिव्ड जो रहता है, in the solitary house in the middle of the valley, और जो घाटी के मध्य में केवल एक ही घर था। There was a there was a single, उसको केवल एक आशा थी, कहेगी हेल्प फ्रॉम गॉड, भगवान की सहायता की, कि भगवान उसकी सहायता अवश्य करेंगे। Don't be upset, परेशान मत हो। Even though this seem like a total loss, यद्यपि ऐसा प्रतीत होता है हमारा संपूर्ण विनाश हो गया है। रिमेम्बर, याद रखो, no one dies of hunger, कोई भी भूख से नहीं मरता। दैट्स, यही है what they, जो लोग कहते हैं, what they से, जो लोग कहते हैं, no one dies of hunger, कि कोई भी भूख से नहीं मरता है। All through night Lencho thought only of his one hope, the help of God. सारी रात Lencho सोचता रहा और उसकी केवल एक ही आशा थी, भगवान की सहायता की, भगवान उसकी सहायता अवश्य करेंगे। Whose eyes as he had been instructed होता है देखना, जिसकी आँखें, जिसकी आँखें he had instructed has been, जैसे उसे बताया गया था, सी एवरीथिंग, सब कुछ देखती हैं। Even what is deep in one conscience, conscience क्यों? क्योंकि वह सभी की अंतरात्मा में रहता है। Lencho was an ox of man, Lencho एक बैल था, यानी बैल की तरह काम करने वाला था। Working like an animal in the field, वह खेतों में जानवर की तरह काम करता था। But still he knew how to, लेकिन फिर भी वह जानता था लिखना, फिर वह लिखना जानता था। The following Sunday, अगले संडे को एट डे ब्रेक, भोर के समय, he began to write a letter, उसने एक लेटर लिखना शुरू किया, who which he himself would carry to town and place in the mail box, जिसको वह स्वयं, जिसको वह स्वयं नगर ले जाएगा और इसको मेल बॉक्स में डालेगा। It was nothing less than a letter to God, उसके पास है भगवान के लेटर के सिवाय और कुछ नहीं था। गॉड ही रोट, उसने लिखा गॉड, भगवान को संबोधित करते हुए उसने क्या लिखा, God if you don't help me my family and I will go hungry this year, यदि तुम मेरी सहायता नहीं करोगे तो मेरा परिवार, मेरे परिवार को एंड I और मुझे इस साल भूखा रहना पड़ेगा। I need a, मुझे ज़रूरत है हंड्रेड पीसोज, मुझे ज़रूरत है सौ पीसोज की, यानी हंड्रेड पीसोज की, इन ऑर्डर ताकि to sow my field again, ताकि मैं अपना खेत दोबारा बो सकूँ, एंड टू लिव और जीवित रह सकूँ, until, until the crop comes, जब तक फसल न आए तब तक मैं जीवित रह सकूँ।
Because क्योंकि the hail stone क्योंकि ओलावृष्टि ने मेरी संपूर्ण फ़सल को नष्ट कर दिया है। ही रोट उसने लिखा to God on the envelope उसने लिफाफे पर टू गॉड लिखा। पुट the letter inside उसने लेटर को अंदर रखा एंड स्टिल ट्रबल फिर भी परेशान था एंड वेंट टू टाउन और वह नगर को गया। At the post office post office में या डाकघर पर ही placed a stamp on the letter उसे लेटर पर एक स्टैम्प लगाया and drop into the mail box उसने डाकघर, उसने उसको पत्र पेटिका में डाल दिया मेल बॉक्स में पत्र पेटिका। One of the employees who was a postman उन एक एम्प्लॉय उन उन कर्मचारियों में से एक जो क्या था, एक पोस्टमैन था, डाकिया था। And also help at the post जिसने पोस्ट ऑफ़िस में उसकी सहायता भी की थी इंक लाने में, पेपर लाने में, स्टैंप लाने में। Went went to his boss laughing heartily और वह अपने बॉस के पास खुशी से हंसता हुआ गया। हर्टली में दिल ज़ोर ज़ोर से हंसता हुआ गया। एंड और showed him the the letter to God और भगवान का उसको पत्र दिखाया। Never in his career to the postman had he known that address और उस डाकिया ने अपने जीवन में कभी भी ऐसा पत्र नहीं देखा था जो भगवान को संबोधित किया गया था। यानी भगवान का उस पर एड्रेस लिखा हुआ था। वो कौन क्या था? Postman. The postman master a fat amiable fellow post master भी एक मोटा और मिलनसार व्यक्ति था। फेलो मीन्स होता है व्यक्ति। ऑल्सो ब्रोक आउट लाफिंग वह भी ज़ोर ज़ोर से हंसने लगा। बट लेकिन ऑलमोस्ट इमीडिएटली ही टर्न सीरियस लेकिन अगले पल वह सीरियस हो गया। एंड टैपिंग मिस पटक दिया the letter on his bench वह उसने अपने बेंच को पर उस लेटर को पटक दिया एंड कमेंटेड और कहा what faith I wish I had the faith of the man who wrote the letter क्या विश्वास है, क्या भरोसा है? काश इस आदमी की तरह मेरा भी ऐसा विश्वास होता भगवान पर जिसने यह पत्र लिखा है। स्टार्टिंग अप कोरस्पॉन्डेंस में पत्राचार करना। विद गॉड जिसने भगवान से पत्राचार किया, यानी जिसने भगवान को पत्र लिखा है। So in order not to shake the writer faith in God उसने कहा पोस्ट मास्टर ने, जिससे भाई भगवान, जिससे उस व्यक्ति का भगवान पर से विश्वास न डिगे। The post master came up with an idea post master के दिमाग में एक आइडिया आया।
आंसर द लेटर कि वह इस पत्र का जवाब देगा। बट लेकिन when he open, लेकिन जब उसने इसे खोला, it was evident, यह स्पष्ट था, यह स्पष्ट क्या था, that to answer it he needed something more than goodwill, ink and paper. ये वगैरह इंक और पेपर के अलावा उसको कुछ अच्छाइयों यानी अच्छे कार्य की भी जरूरत थी। जो भलाई होता है उसको बोलते हैं गुडविल। बट लेकिन he stuck to his resolution, means दृढ़ निश्चय करना, लेकिन उसने दृढ़ निश्चय किया। He asked for money from his employee, कि वह अपने कर्मचारियों से धन के लिए कहेगा। Himself gave part of his salary, और अपने वेतन में से भी हिस्सा देगा। And several friends of his were oblige में होता बाध्य करना, to give something more an act of charity, और वह इस दान के कार्य के लिए अपने दोस्तों को भी बाध्य करेगा कि वह भी कुछ दें। It was impossible for him to gather to gather the hundred pesos, और यह असंभव था एक साथ हंड्रेड पीसोज इकट्ठा करना। उसके लिए असंभव था एक साथ हंड्रेड पीसोज इकट्ठा करना। सो इसलिए he was able to send the farmer only a little more than, इसलिए वह आधे से थोड़ा अधिक, इसलिए आधे थोड़ा अधिक वह भेजने के लिए समर्थ था। वह किस किसान को भेजने के लिए समर्थ था, यानी आधे से थोड़ा अधिक उसने धन इकट्ठा होया, उसको भेजने के लिए ही वह क्या था, समर्थ था, यानी भेज सका। He put the money in the envelope and addressed to Lencho. उसने धन को लिफाफे में रखा और Lencho को, Lencho का वो, वो लिखा, क्या बोलते हैं, एड्रेस। एंड और with them a containing only a single word, और उसने लेटर पर एक सिंगल वर्ड लिखा, क्या, गॉड, किसके रूप में, एक सिग्नेचर के रूप में, एक भगवान के सिग्नेचर के रूप में। The following Sunday Lencho came a bit earlier than usual to ask if there was letter for him. Lencho अन्य दिनों की अपेक्षा उस दिन, अगले संडे वह उस दिन और सवेरे आ गया और उसने अपने लेटर के लिए पूछा कि भाई मेरा लेटर भी है का कोई। It was the postman himself, यह पोस्टमैन था स्वयं, who handed the letter to him, जिसने उसको लेटर दिया। While the postmaster experienced the contentment of a man, जबकि एक व्यक्ति, एक व्यक्ति को संतुष्ट, संतुष्टि का अनुभव करने के लिए जबकि the post master experience post master या पोस्ट मास्टर एक्सपीरियंस अनुभव करते हुए द कॉन्टेंटमेंट संतुष्टि का अनुभव करते हुए ऑफ ए मैन एक आदमी का who had performed a good deed जिस जिसने एक अच्छा कार्य किया था। Looked on from the doorway office जो अपने ऑफ़िस ऑफ़िस जो अपने ऑफ़िस की दरवाजे की तरफ़ देख रहा था। Lencho showed not slightest surprise on seeing the slightest में थोड़ा। Lencho को थोड़ा सा भी आश्चर्य नहीं हुआ धन देखकर। यानी Lencho को धन देखकर थोड़ा भी आश्चर्य नहीं हुआ। क्यों? सच वाज his confidence क्योंकि उसका ऐसा विश्वास था। बट he became angry लेकिन लेकिन मैं अगले पल क्या हो गया? नाराज़ हो गया। When he counted the money जब उसने धन को गिना। God could not have make a made a mistake यो कहता है, भगवान गलती नहीं कर सकते। नॉर could he और नहीं he have denied में मना करना Lencho नहीं वह Lencho को मना कर सकते हैं। What he had जैसा कि उसने रिक्वेस्ट की थी। इमीडिएटली तुरंत Lencho went up to the window to ask the paper of ink Lencho तुरंत ही विंडो पर गया और उसने पेपर इंक मांगे। On the public writing table और पब्लिक राइटिंग टेबल पर ही स्टार्टेड टू राइट उसने लिखना शुरू किया with much wrinkling of his brow अपनी भाई सिकोड़ते हुए उसने लिखना शुरू किया। Cowed by the effort he had to make to express his idea और उसने अपने विचारों को एक्सप्रेस मतलब व्यक्त करने का उसको प्रयास करना पड़ा। When he finish जब उसने लेटर समाप्त किया he went to the window वह विंडो पर गया टू बाई स्टैम्प स्टैम्प और उसने एक स्टैम्प खरीदा which he licked and then affixed मतलब चिपकाना to envelope with a blow of his fist और उसने इसको चाटा और इसको अपनी मुट्ठी से लिफाफे पर चिपका दिया। फिस्ट में होता है मुट्ठी एफिक्स्ड में होता है चिपकाना। The moment the letter fell into the यह वह क्षण था कि उसी क्षण the letter fell into the mail box उसने वह लेटर मेल बॉक्स में डाल दिया, यानी पत्र पेटिका में। The post master जो देख रहा था। The post master went to open it it said और पोस्ट मास्टर ने वह लेटर खोला और उसने वह पढ़ा। उसमें क्या लिखा हुआ था? It said उसमें लिखा हुआ था उसमें कहा गया था, गॉड हे भगवान, ऑफ मनी धन, दैट जो I ask for जो मैंने मंगाया था, जो मैंने मांगा था, हे भगवान धन जो मैंने मांगा था, only seventy pesos reached me, केवल मेरे पास सत्तर पिसोज पहुँचे हैं। सेंड मी और भेजो, द रेस्ट बाकी का, बाकी का धन मेरे पास भेजो। सिंस क्योंकि I need it very much, क्योंकि मुझे इसकी बहुत अधिक ज़रूरत है। But don't send it to through the mail, लेकिन अगले पल क्या कहता है Lencho, लेकिन इसको अब के, इसको अब की बार मेल से या डाक से मत भेजना, because क्योंकि द पोस्ट ऑफिस एम्प्लॉय, क्योंकि डाकघर के कर्मचारी, एम्प्लॉय कर्मचारी are a bunch of crooks, यानी बेईमानों का समूह है। Lencho कहता है इसको अब के डाक से मत भेजना, क्योंकि जो डाकघर के कर्मचारी हैं वो बेईमानों का समूह है। Lencho. और इस तरह से दोस्तों ये लेसन का एंड हो जाता है। ये इसकी स्टोरी थी। यदि आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना तथा बेल आइकन भी दबाना, जिससे आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे, यानी आने वाली नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। Thank you.